पेशकार और काईदा बजाने के बारी आती है रिला और गत काईदा बजाने की इन दोनों में से आप कोई भी एक बजा सकते हैं या चाहें तो दोनों भी बजा सकते हैं अगर आपके पास समय है अगर एक देड़ घंटा आपने प्ले करना है तो गत काईदा भी बजा सकते हैं और रिला काईदा भी बजा सकते हैं कई लोग रिला को रौ भी बोलते हैं तो रौ काईदा और रिला काईदा एक ही होते हैं उनमें कोई फरक नहीं होता तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं गत काईदा क्या होता है अब काईदे का एक नियम है उसमें धाकी धागे तिनना किनना या धागे तिनना किनना आखिर में बज़ता ही बज़ता है अब गत काईदा में ऐसा नहीं होता जिस परकार गत बजाए जाती है गत की खासियत क्या होती है उसमें एक पूरे बोल बजाए जाते हैं पर आखिर में तिहाई नहीं बजाए जाती है अगर उसके आखिर में तिहाई लगा देंगे तो वो परन की शेप ले लेगा परन और गत में यही फरक है परन के भी बोल चार-चार के समू में होते हैं गत क के भी बोल 4-4 या 3-3 ऐसे समू में होता है यह गत को पहचानने का तरीका है अगर आप परन को सुनेंगे तो कोई भी परन ले लिए जैसे पीछे मैंने फर्माईशी चक्करदार परन आपको सुनाई थी तो यह एक समू में बोल चलते हैं तो इस परकार समू में बोल चलते है और आखिर में तिहाई होती है जिसमें तिहाई होगी वो होती है परन और जिसमें तिहाई नहीं होगी जैसे तो इसमें लास तक हमें कोई भी तिहाई नहीं सुनाई दी यह गत की पहचान होती है जिसमें समू के बोल होते हैं और आखिर में किसी परकार की तिहाई नहीं हो अब आते हैं गत काईदा पे जिस परकार गत में आखिर में तिहाई नहीं होती सीधे तरह के बोल होते हैं उसी परकार गत काईदा में आखिर में धाती धागे तिना किना या धागे तिना किना नहीं लगाया जाता तो इसमें धिन नाना कित या धागे तिन नाना कित या धात तो ये गत कायदा है इसमें देख सकते हैं आप लास्ट में तरहके इसपर कार के बोल आए अब सको तेम जाइंगे और इसको अच्छी टैंबोने देख लेते हैं Vallahi तो जी सब्सक्राइब तो यह है गत काइदा और इसके पंटे आप अपनी तरफ से भी बना सकते हैं कुछ पंटे मैं आपको बता देता हूँ पहला पंटा है दूसरा बल्टा बना लेते हैं दूसरा बल्टा बना लेते हैं तो जी सब्सक्राइब तो जी सब्सक्राइब तो जी सब्सक्राइब दूसरा बना लेते हैं तो जी सब्सक्राइब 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 तो इस प्रकार आप जितने चाहें उतने पंटे बना सकते हैं और आखिर में तिहाई लगा कर इसको विराम दे सकते हैं इसके एक सिंबल सी तिहाई देख लेते हैं तो यह हो गया गत काईदा अब इस पोर्शन में आप गत काईदा के बाद एक रेला काईदा भी एड़ कर सकते हैं अगर जाधा समय नहीं है जैसे आप कंपिटिशन में बजाते हैं तो 10-15 मिनिट का ही समय होता है तो उसमें आप यह गत काईदा बजा लीजी यह रेला काईदा बजा लीजी दोनों में से कोई एक बजा लीजी है जैसा आपको ठीक लगया वैसा आप सोडोर डिजाइन कर सकते हैं तो इसके बाद हम रेला काईदा देखते हैं रेला या राव काईदा अब रेला या राव काईदा को यह नाम क्यूं दिया गया है इस पर बात करते हैं रेल का मतलब है ट्रेन यानि की एक चलने वाली रेल गाड़ी अब जब रेल चलती है तो एक पाटिकुलर साउंड क्रियेट करती है तो इस पर का साउंड रेल गाड़ी क्रियेट करती है तो तबला में बजाये जाने वाले रेला के बोल भी उसी रेल गाड़ी की आवास से कुछ हद तक मैच करते हैं जिस पर का दाट रिकरता है तो जब इन्हीं बोलों का पुराने गुणी जनों ने विस्तार किया तो उन्हों ने इसको रेला का नाम दिया अब रिला काइदा पर बात करते हैं रिला काइदा वो होता है जिसमें काइदे की तरह रिला के बोलों को बजाया जाता है तो आईए एक रिला काइदा भी देख लेते हैं मैं अपनी सोलो में रिला को एक अलग तरीके से स्टार्ट करता था मैं वो आप से शेर करता हूं जिस पर का विलंबे तीन ताल का नगमा चल रहा है करता है तो इस प्रकाराब जे तरह जो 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 तरह वर्तन चाहें इसको प्ले करके एक्तिहाई अच्छी सी दिखा कर इसको विराम दे सकते हैं जैसे कि मैं एक्तिहाई सुना देता हूँ आपको तो ये था रहला काईदा सोलो तबला में आप इसको पेशकार काईदा बजाने के बाद कहीं भी बजा सकते हैं ये सुनने में लोगों को बहुत अइंटरेटेन करता है तो ये था आज का लेसन उमीद आपको पसंद आया हूँ